बीते 8 अगस्त को जमीन घोटाले मामले में ईडी ने समन जारी कर झारखंड के मुख्यमंत्री hemant soren को 14 अगस्त को पेश होने को कहा था। आज hemant soren को हिनू स्थित ईडी के क्षेत्रीय कार्यालय में हाजिर होना था, लेकिन आज वो ईडी के समक्ष पेश नहीं हो पाएंगे। पेश होने को लेकर उन्होंने ईडी से एक सप्ताह का समय मांगा है। उन्होंने पूर्व से निर्धारित कामों का हवाला देते हुए एक सप्ताह का समय मांगा है। हालांकि पहले से ये कयास लगाए जा रहे थे कि hemant soren आज ईडी ऑफिस नहीं पहुंच पाएंगे। इस पर फिलहाल ईडी के तरफ से क्या प्रतिक्रिया आई है ये साफ नहीं हो पाया है। हालांकि अब ये तो साफ हो गया है कि मुख्यमंत्री hemant soren आज ईडी दफ्तर नहीं पहुंचेंगे, लेकिन सुबह से ही ईडी ऑफिस के बाहर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए थे। जैप के जवानों के साथ-साथ वहां हटिया के डीएसपी भी मौजूद थे। अब आपको बताते हैं कि cm hemant soren को ईडी ने आखिर बुलाया क्यों था। आपको याद होगा 21 अप्रैल 2023 को ईडी के कई अधिकारी रांची के निबंधन कार्यालय पहुंचे थे, जहां वे शाम से लेकर रात तक जमीन से जुड़े कुछ कागजातों की तलाश कर रहे थे, जिसके बाद देर रात वो कागजात लेकर चले गए। उस वक्त ईडी ने रांची अनुबंधन कार्यालय से मुख्यमंत्री hemant soren और उनके परिवारों के सदस्य के नाम पर खरीदी गई सारी जमीन के दस्तावेज का सत्यापित कॉपी अपने साथ ले गई थी। आपको बता दें, जो दस्तावेज ईडी ने अनुबंधन कार्यालय से लिया था उसमें मुख्यमंत्री के नाम अनगढ़ा में आवंटित पत्थर खदान की लीज डीड की कॉपी थी। साथ ही शिबू सोरेन और उनकी पत्नी रूपी सोरेन, hemant soren व उनकी पत्नी कल्पना मुर्मू, बसंत सोरेन व उनकी पत्नी सहित अन्य सदस्यों के नाम पर लालपुर, मुराबादी, हरमू, अरगोड़ा सहित अन्य स्थानों पर खरीदी गई संपत्ति से जुड़े दस्तावेज शामिल थे। इस बार ईडी को यह शक था कि शहर में कुछ जमीनों की अवैध ढंग से खरीद बिक्री में hemant soren की भी भूमिका हो सकती है, इसलिए उनका पक्ष जानने के लिए hemant soren को समन जारी किया गया है। हालांकि आज वो ईडी कार्यालय नहीं पहुंच पाए। आपको बता दें, हेमंत पहले भी ईडी के घेरे में आ चुके हैं। दरअसल 8 जुलाई 2022 को जब मुख्यमंत्री के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा के घर छापा पड़ा था, उस छापेमारी में ईडी को hemant soren के बैंक खाते का चेकबुक भी मिला था, जिसमें से दो ब्लैंक चेक पर hemant soren के हस्ताक्षर भी थे। इसका जिक्र ईडी ने अपने चार्जशीट में भी किया है। पीएमएलए कोर्ट में ये चार्जशीट दाखिल भी किया जा चुका है। अब जब तार hemant soren तक जुड़ी, तब साहिबगंज में हो रहे अवैध खनन मामले में hemant soren को पूछताछ के लिए बुलाया गया था। दूसरे समन में मुख्यमंत्री 17 नवंबर 2022 को ईडी कार्यालय पहुंचे थे, जहां उनसे 10 घंटे पूछताछ चली थी। पूछताछ में hemant soren ने सारा दोष अधिकारियों पर लगा दिया था। उन्होंने कहा था कि अवैध खनन रोकने का काम संबंधित अधिकारियों का है, जो भी अवैध खनन हुआ है उसके लिए अधिकारी दोषी हैं। लेकिन इस बार मामला जमीन की खरीद बिक्री में गड़बड़ी का है। देखना होगा ईडी अगली तारीख की घोषणा कब तक करती है। फिलहाल के लिए इतना ही। हमारा नाम है ऋषभ गौतम और आप देख रहे हैं the fourth pillar dot news.
अगर आप चाहते हैं कि हमारे वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बिना देरी के मिलता रहे तो आप इस चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब जरूर कर लें।
बाकी आप हमारे काम को लेकर कोई सुझाव हमें देना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में आप सादर आमंत्रित हैं। इसके अलावा हमारे वीडियोस आपको अलग-अलग ठिकानों जैसे फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर भी देखने को मिलेंगे, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिए गए हैं। शुक्रिया।